अकाल पुर्ख दी सिफ्थ साला दे साड़े खास प्रोग्राम एकों कारदे विच देश दुनियां दे सारे दर्शकांदा बहुत-बहुत स्वागत है आउ सब तो पहला गुर्फते दी सांज करिए वाहे गुर्जी का खाल साव वाहे गुर्जी की फते आप सब जान देएं कि साड़ा प्रोग्राम एकों कारदा मकसद है कि जुग जुग टल साहिब श्री गुर्जी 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 अर्था देविच तो आज साड़े कोल महमान वजो पहुंचे हुए ने स्टूडियो देविच ग्यान जुगिंदर सिंग जी जो कि ग्रंथी ने इतिहासी गुर्जवरा श्री बंगला साहब दिल लिदी यानी जी बहुत-बहुत सवागदा आभ जिदा वाही गुर्जी का खालसा वाही गुर्जी की फतेएं सो आज साड़ा जो तर्म विचारदा विशा रहेगा ओ दस्तार रहेगा दस्तार जो के सिख दी इक कौमी शान द परतीक है दस्तार सिख दी कौमी आन बांते शान दी परतीक है जो दसफ़ें पाथशा शेगरु गोपिन सिंग साहिब जी ने सानु बक्षी है पर शुरू तो ही जो सिखने ओ दस्तार सजौंदे आ रहेने, कित्थो शुरू आत हुई की दस्तार नी महातता है आज कल असी देख देयां के पूरा फर्वरी दा महीना देशा ही नहीं विदेशां देविच दस्तार मुकाबले करवाय जारे ने दस्तार दिवस मनाय जारे ने जिस दे दरान नौजवान बीबियां होन जा बच्चे होन जा नौजवान मुंडे होन ओ दस्तारा सजोंदे ने और सिर्फ सिख ही नहीं, होर तरमाटोवी, होर भी पाई चारे दे लोग आके ने यड़े दस्तार आपने सिरांते सजोंदे ने एक जो जाग रुकता पैदा कीती जोंदी आई, इना दस्तार मुकाबल्यां दे जरीए, दस्तार देवस दे जरीए, दस्तार परदर्शनी दे के जो सिख दी पहचान है दस्तार तो दस्तार ती आज तरम विचार सी शुरू करते हैं सो दस्तार दी की महत्ता है दस्तार किन्नी कुछ जरूरी है सिख लिया और की दस्तार दी शान है शीर गुरु ग्रांट साभजी दे विच्च साड़े कोल एक परतक सबूत मिल दा जदो गुरु अर्जंदे पाथशा ने फुर्माँदे ने साबत सूरत दस्तार सिरा सो दस्तार सिख दे जो कौमी ताज है जान जलाली ताज जसी कह सक दे हैं दस्तार नो ग्यानी जी सबतों पहला यही जानना चाहंगे कि दस्तार दी की महत्ता है एक सिख दे ले सब्जेक्ट तोड़ा बड़ा प्यार है दस्तार क्योंकि ए पुशाक है साड़ी लेकिन मैं इस देकर पिशोकडवल नजर मारा रहा ना दस्तार कदों तो शुरू होई है की अरंबता है की मूड़ है कितों चली है किसने शुरू कीता है इस पर था ये बहुत सारे जड़े पुशाक वग्यानी लोक ने खोज कीती एक ते गल बिल्कुल सपष्ट हो गई के पगड़ी दी जड़ी अरंबता है वो हिंदुस्तान दी है लेकिन ऐसा नहीं के गुरू काल तो शुरू हो ही है जे जे से पुरानिया लिखतानों पढ़दे है ते पता लगदा है के हजरत इसा तों भी तकरीबन तिन कुह जार साल पहला दिया लिखतान लबदी है जिनादे वेच दस्तार दा पगड़ी दा परचलन सी जे उगल वक्री है के पगड़ी नो दस्तार नो पगड़ी नो इसनो बहुत सारे नावनाल जिड़े लोक ने अपने अपने बोली इलाकाई बोली दे शेतरी बोली या अपनी पुशाक दी सुंदरता दे रूप वेच अलग अलग नावनाल जान देने और एभी नाली थे म सांज कर दे हम के अज़े जे पुशाक वे गयानी लोक ने उना मताबक साड़े जे पूरवी देश ने इना दे वेच उ मन दे है के तकरीबन हजार तरीके दी जे ये ये दस्तार है पगड़ी है उबनी जान दी है एक अज़े नवी उना दी खोज है उन्जे में पुरातन गल जड़ी अरम कीती के देखो पगड़ी दी दस्तार दी शुरूबात हजरत ईशा जी तो पहला होई इसलामी अगर तरम दी गल करिये ते खजरत मुहमद साब दिया कई हदीशां कई लिखतां वेच सानू एगल लब दी है जिते उना ने पगड़ी बनन वास्ते जिकर की किता है के अपा बननी है लेकिन जड़ी आप जी ने गल कीती सिख दा ताज है सिख दी पुशाक दा मुख अंग है अनिकड़ मां अंग है ते ए हजरत मुहमद साब ने परचार भी कीता ते मैं एक होर इस जानकारी सांजी कर देया हजरत मुहमद साब आप सीरिया जाके हजरत साबनों अपना वड़ा पितामा मन देने के पगड़ी दी जड़ी शुरुआ आता है सानों ओ दात ओ देन ओ खजरत साबने देती हरता रहमदी ए गल चली आई हिंदू तर हमदी अगर मैं गल कर देया है पुरा तन गलना कई बल कर रहे हैं क्योंके कई वेदा विच पगड़ी दा जिकर है उते जिकर आनदा है के जदों यग कीते जान दे सान पावे ओ जित दे यग सान या किसे दुनिया दे बले दे जान दे सान उस वक्त अलग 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 तंग दिया पगड़ी या बनन दा हो हुकम कीता जान दा सी तो ए गल बड़ी पुरा ताना है के पगड़ी खाली गुरू साब ने नहीं देती हाँ एक चीज जड़ी गुरू साब दी रहमत करके अजसी मन देयां हो ए के बाकी पीरा ने अवतारा ने संता ने बनियां भी ने पगड़ी आ ते इस दी मात लोका नो देन दा जतन भी कीता भी अपने सिर्दे पगड़ी रखो लेकिन गुरू पाद्शाजी ने एस दा पका हुकम करके साधे सिर्दा ताज इसनो बनाया है पके रूप विच एस अनो विराश्चा तजड़ी गुरू वलो में लिया है क्योंकि मैं हजरत साब दा जिकर कीता उनने के आए के तू अपने सिर उपर पगड़ी बान क्यों उन्हाने एस दा कारण भी देता है ओ केंदे ने जिस वक्त इस संसार दे अंदर मनुख आया है ते मनुख दे सिर्दे पगड़ी सी जदो उसनो पेज दिता गया स्वर्ग बिचों इस दुनिया दे होते ते केंदे ने उसनो फरिस्तिया ने आप पगड़ी बन के पेज़ ओ केंदे तेरे वास्ते खुदादा हुकम है के तू सिर्दे पगड़ी बननी है लेकिन ओ सवाल जदो खड़ा है क्यों बननी केंदे ने ए देवते यादी पुशाक है ते फरिस्तिया दी पुशाक है ओ शबह देवता में वरते है के तेरे फरिस्ता दी पुशाक है फरिस् ते इस उते चली लेकिन उसनों उनाने मने आने गुरू पाथ्षा महराज ने महुर लाई मैं एक उदारिन थे होर देया एक गुरू नानक सा महराज जिस वक्त शोटी उमर पांदे एक ओल पढ़न गए ने ते महता कालू जी पिता जी स्थकार जोग जो लेके जान देने ना ते उस वक्त दा नानक परकाश दे विच कभी संतोक सिंग और अने जिकर कीता है के गुरू नानक सा महराज दे सीज उते सोनी शोटी पगड़ी बर सजाई गई से उस वक्त भी एप रूफ है जाड़े कोल स सूरेट परकाश गरंतविचच तो गुरू नानक साथ तो पगड़ी दि आरह बता होई है उन्हाने सिर्थे केस सांदी जत संबाहल की थी जन्युक्र गुरू अमरदाज साथ पिता जी महराज उन्हाने सेवा की थी गुरू बनन तो पहला गुरू अंगत साह दे कोल बार साल ये भी लिखता ने तयास दिया हर साल गुरू अमर दासा पिता जी नो दस्तार स्रोपे वजों पेट कीती जान दी सी गुरू का रतों ऐजे सिवा दा जदों सिवा कर दे रहने बारां साल बिना नागा सिवा कीती है उना नो पगड़ी दस्तार स्रोपे वजों दिती जान दीरी गुरू बनने तो पहला पहाव ए एक बड़ा वड़ा मान सी ताज सी ए अपने आप विजवे लखनता है अगे जिमें जिमें सारे गुरू साहिबान हाँ एक जल जरूर है कि पंचम पाच्छा तक पगड़ी दा दस्तार दा जिना सजाउन दा टांग सी ओ अलग सी जिस भी तुसी देखो जड़े आप घानी सिखने उना दी पगड़ी दी बनतर दा अलग तरीका होंदा है इसे तरह बाबर वेले वखरी सी जदों गुरू पाच्छा गुरू हर्गोविंसा महराजी ने सिखी दी एक वखरी पशान अकाल तकत सिर जया आप जी ने एक बड़ा स उन्दर तरीके नल सिखनो सस्तर तारी बना के नवा पुशाका देता है उस विच पगड़ी दी दस्तार दी जड़ी विलखनता गुरू ने पर गट कीती और इतियास इस गलदी गवाही दिन दे केंदे ने पाच्छा जी दो दस्तारा आप जी उस वेले एक शोटी ते एक वड़ी सजानी शुरू की थी इस गलदी गवाही जड़ी है उन्हा दे समकाली टाड़ी अब्दुल्ला ने अपनी अलिखतां पिच भी कीती है वो केंदे भी एक में थे छोटी जी दारन होर देया अकबर दादर बारी सी बीर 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 दी उत्थों देक मोल भी देन आया बड़ी मेनत नाल संदर बड़ी सी मोल भी ने भी पग बनी मोल भी सी तुर्की तुर्क दा आया जमया उस नू दस्तार दा पगड़ी बनन दा पगड़ी सजान दा अपना हुनर बड़ा सी ते उस नू हुकम होया दोना नू भी दरबार भी मुकाबला है तो सी अपनी अपनी पगड़ी ठेटा के दुबारा बनो उन्हा ने बनी बीरबल हारेया बीरबल दी निशा हो गई सो गाल की के पगड़ी दा परचलन जेड़ाया ए मुगलिया वक्त बेले भी होया हाँ अफगानिया ने जेड़ो हमले की ते ने उन्हा ने हैं दोस्तान दे लोकां दे सिरों पगड़ी लाई ते अपने सिर्धी पगड़ी विच ओ कलगिया भी लगान लग पए इना विच हीरे लगान लग पए अपनी सुन्दर्ता ते अपनी जित दा परती का अपनी सजावे गुरू साहब ने आप दस्तारा सजाई हैं जड़ी मैं बेंती करें ऐसा अब्दुल्ला ने जड़ी ओवार वी जिकर कीता है ना के दो तलवारी बदियां एक मीरी दी एक पीरी दी कजमत दी एक राज दी कराकी करे वजीरी दी इस दे बेच अखीर जाके उना ने ज जिकर कीता है पग तेरी के जांगीर दी के सचे पाठशा तेरी पग जांगीर दी पग ना लो की दे सुनी है क्योंके अकबर जेड़ है ओजे मुकाबले करोंगा ते ओअ अबदुल्ला गुरू पाठशा दी दस्तार नो ते जांगीर दी पगडी नो भी तुलना कर दाए जो एसाड़ा पिशोकर है के पगडी रसम बड़ी पुरानी मुडासा लो कहने पाग कहने थी पगडी कहने थी और दे कोई अजदी रीत नहीं फेर एक गल्दो रहा है एक पुरातन रीता ने जदो किसे दा वड़ा वड़े रचड़ा ही कर दा है ते नान के यां तो इसनो प आज है एक मान है बच्चे आनू पगडी यां बनन दी रसम उन्दी सी और पुरानी यां ही लिखता ने माराजा रणजी सिंग वेले दी चलो बहुत बात दी मैं एक उदारन दे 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 हैं पगडी संबहाल एक नारा पंजाब विचे पर चला तो है और पगडी संबहाल ज कोई कला सिखनी है उस वेले भी सब तो कीमती पगमन नहीं जान दी है उस ने अपने उस्ताद नो कुझ मिठा ते एक दस्तार या पांग जेडी क्योंकि दस्तार शबत साड़ है बलकर दस्तार शबत दी एक अलब पकी है कि दस्तार गुरू ने सानो देती है ते ओ पगडी दे के ही अपना उस्ता तारण की ता जान दा सी ते पगडी सब तो वड़ा ताज है लेकिन लोका ने इस नों समझे या नि तारमद आगुआ ने बनी है समझा ही भी है पर मन्ने वाले आने ने निया मन्ने गुरू ने मोर ला दी ती सिखा जिते केस ने उते केस हैं दी कह सकते हैं के सब तो जादा जो मान सतिकार है पागनू दस्तार नू उस सिख इतिहास दे विच मेले है तो सिख जो दस्तार दी महत्ता है खासत औरते गुरू साहिब ने क्यों बनननू के हासी की सिर्फ केसां दी संभाल करके और इस तो यह भी पता लगदा है कि केस एक लिए नोजवान बच्चे जिनने को कि संगत जिस तरह भी मीडिये रहीं देख दी सुनदी पही है बच्चेयां वास्ते अज क्योंकि मैं आम ही देख दे यहां पर चारकून हो देना थे असी दस्तार वास्ते केसां दी वरतों कर जाने हैं लेकिन एक गलत है केसां वास्ते दस्तार है बिल्कुल जुडा खोल देना दो दो तिन तिन जुडे बन लेने केवल अपनी दस्तार नो संदर बनाओना जजबा बड़ा अच्छा है पर केस संभाल जड़ी है वो दस्तार दे रही है ते दस्तार केसां दी संभाल लेही है आप जी ने गाल की ती के गुरू पा जान ना लो पियार दस्थारनों करता हैं बिल्कल करता है क्योंकि गुरूने सानों हुकम कीता है जी जी यून बेंती करा जिस वक्त बर्तानिया ना सिख लड़े ने गए ने टे बर्तानिया हुकोमत ने इक लिए लगे सिख साधी जड़ी फोज है, साधी जड़ी सene64 जुजारूज उननो अनु सिर उते टोप लोहे दे पानें पहने पैनेंगे। एकिन वर्ड वार चिड़ी होई है, सिख जदो लड़ रहे ने उना नाल, ते सिखाने उना नो इको गल कीती, अपने अफसरानों के देखो गल है, सिर उते जो दस्तार गुरू ने बख्षी है, साड़ी ने ताज है, साड़ी ए राखी भी करदा है, असी लोहे दा टोप किसे कीमत ते सिर उते नहीं पाउना, ते जदो बोट जादा बैस होई, ते अफसराना फिर इस गल उते समझोता किता गया, सिखान अफसराने, देखो मैं इते बेंती करांगा, साथ संगा जी, जिनने को भी दरसक सून रही हो तुसी, इस चैनल रहीं, के सिखाना जजबा अपन वांगे, हमें बुलेट प्रूफ और टोपियां पा, बहुत पारियां टोपियां उननों पार रहे हैं, हैलमेंट जिननों उसी कह सकते हैं, ते सिखाने, फोजियां ने लिखत की थी, कि किसे भी सिख फोजी दी मौत सिर विच गोली लगन नालोएगी, ओ पैंशन नहीं जाएगी, ते असी थ्वाडे कोलो मौाफ़ा नहीं लवांगे, हाँ, अगर सिर विच गोली लगन नाल कोई जखमी होंदा है, उस दे इलाज दा भी पैसा थ्वाडे कोलो नहीं लवांगे, इड़ा फकर, इड़ा मान सिकनो, गुरूदी बक्षी दस्तारते हैं, बिलकुल जिस तरह आप जी ने क्या सी के जिड़े नौजवान ने अजकल दो दो जूडे कर लेने, जिस तरह भी गाल करें, हाँ, जो भी है, पर नाली नाल एक फैशन दा सिंबल भी बन गया हुए, दस्तार, ये कहियां देता केस होंदे ने, ओ भी दस्तार सुजान देने, ए कई विद्वान कैंदेने के चलो दस्तार तस जोन देने, केस चाहे ना रखन, की ए ठीक है, वेको, खोते ते शेर दी खाल लदीयां साख्यां, बढ़ियां सुन देयां, बढ़ियां भी ने, बिल्कुल सही है, के दस्तार हो भी बड़ी सुनी, ते मुं ते दाड़ाना हो भ भी बद सूरत जापदा है, हर चीज दी शुबा है, मैं लिखतां विच्छों ही कुछ पर मान दे देयां साड़े ते आसक भाले ने, बंदे दी दस्तार दा, तो के मैं बेंती किती सी हो नहीं के हजार तरीके दी पगड़ी जेड़े पुशाक वग्यानी मन रहे हैं, ते ब किती करना साथ संगत जी बड़े प्यार ना लसी जनों इतियास वाच देयां, एक पग उन्दी सी तुरले वाली, एक पग उन्दी सी विंगी पग आम करके, मैं उदार हैं, शिरी गुरु गर्ण साब जी महराज दी बानी विच्छों दे देयां, टेड़ी पाग, टेड़ चले मन करके भी टेड़े ने, क्योंकि उन्हादी पुषाक जेड़ी हैं, उन्हादी अंदर नो दस रही हैं, बिल्कुल, बिर्ती दर साथ हैं, उन्हें आप जी ने गल कीती कि पुषाक दा एक दिखावे दा फैशन दा सिंबल बने हैं, इबी गल्दोरा देयां, जदो प पग्डियां बनियां, किते ना किते एक पगडी बंदे दी सुंदरता दा, वाके इंचिन रही हैं, पर गुर्मत दे, सिखी विशन विच एक गुरू दा धित्ता, बख्षिसा दा, ताज मननी जां दी हैं, और एतारमक रूप विच मननी जां दी हैं, सो पगडी नाल भी बंदे दी पावना दी सदी है, बंदे तुरला शाड़ दे सी लोग हैंदे, बड़ा तुरले वाला बढ़े यहां फिरद है, अंदरों खोका है, खाली है, थोत है, है कर जहीं, लेकिन पगडी तुरले दी बन दा है, पाव सी के ए चीज़ां, अंदर ले पावनों भी आपद है, और इस गल नो मैं जी भी कह दे हैं, दस्तार बड़ी सोनी है, दस्तार दी कदर नहीं, कीमत नहीं, जड़े लोग को लाके टोपी वांग उतार देने देने, दे पाल हैं देने, ए लोग ने जड़े फैशन तक सीमत ने, जी जी, एक क्योंकि ए पावना वाना जड़े सिखी नू समझन वाले लोग ने, ओ भी इस तरह ही मान देने, दस्तार नू, सो जबे सिख दी काल कर लिये, के जो सिख दी कपछान है, ओ दस्तार दे करके ही है, जड़ा अजदी दुनिया दे विचा पाल करी, पिछले जमाने दी काल करी है, तो हर तारम दे लोग जड़े दस्तारा सुज़ाने सी, आज जिस रुफ ते सिख कौम ने दस्तार नू संबाल के रख़िआ है, तो जो सिख है, ओ सिर्फ दस्तार करके ही सिख है, जो दस्तार नहीं सुझाना उस भी इस नाल सैमत हो दुसी, संत बाबा करतार सिंग जी दमदमिटक साल देवेच मुखी उना ने एक वार कल कते दा शायद मैं वैसे शेहर दा ना विसर रहे है वो पर चार वास्ते गए ते उना नो एक पंडारी सिख जी उसने सुबाल की ता हुथे केंदे बाबाजी तुसी परचार कर देंगा केस की दा जिकर करिया करो केस की सजाओ केस की तो हसके कहने लगे भी सिखा गालपता की है मैं अपने सीस उते सिर उते सत सत मेटर दियां दो दस्तारा से जांदा हां बड़ी बड़ी सोनी दस्तारा से जांदे संदे मैं दो दस्तारा से जांदा हां ते ओक सिख कहने लगा बाबाजी गाल फता की है इड़ी पारी दस्तार सजा के ना रात नो सुता नहीं जानदा ते उना ने एक गाल बड़ी कमाल दी कही कहन देने जाग के सोया करो जाग के सोया करो ओ बड़ा परेशान कहन देने जागन दा मतलब सुचेत रो केंदेने मैं डी वड़ी दस्तार सजा के ही सुनदा हाँ लेकिन मेरी दस्तार का दे नहीं लट दी क्योंकि मेरा तेया हनो मेरे गुरू देता आज भी चुनदा है बे तेयाने होके रवांगे ते छोटा जब पटका भी पा रहा है और जो सानु देख़नों मिलदा सीद लागे सोट देनें नंगे सीड फेट देया की ते रहतना में पड़ो नंगे सीस जब खावे रहतना में पड़ो सो वाक्षी सची गाल है के सिखनू अज अपने जिते केसा दे वास्ते समर्पन दी पावना रखनी है पाई तारू सिंगी को लो कि ते पुश के वेखो हैरान वहीदा जदों सी उनना दे बोल पढ़ के विचारिये याद आंदेने हलूना पेंदा है ओ तारू सिंग देया वास्त वारसा तू जिते केसा नू सोना रखना है उते संभाल लें केसा उते दस्तार सजा जे केसा दी भी गल करां केस दे जटा जूट लोक भी रखना दे संभाल नहीं कर दे सिख नू संदर केस सोनी दस्तार ना लने वाजेया मेरे गुरू ने सो अज मैं इस गल ना पके रूप विच क्योंकि आप जी ने सहमती दी गल कीती है सिख दे अंदर ले जीवन दा प्रगटा जड़ा है उस दी पुशाक कर दिया क्योंकि बंदे दी प दे दे दा मतलब खाली ऐस सथ दस मीटर दा कपड़ा नहीं दे स्थार ऊस दे पुशाक कर दा ना में मुकमल पुशाक का दस्थार नाली पूरा है ते ओ ते फिर एगल सामने आंदी है कि जो अंदर है ओस दा बाहर पुशाक तो दिस्से का जी जी ते ओ ता हर्मक हो एह गा ते तर्मीर लिबास है, पूरा शरीर कजे है, जे मन भी बचारी बिरती है, ओ नंगेज नंगा रख़दा है, गंदे कपड़े पांदा है, लोग कहा दिन देने, ए बंदा ठीक नहीं जा पदा, इस दे कपड़े जड़ेने, ओ धासरे ने पढ़की लेने, चटकी लेने, या और मैंनो लगदा के साड़े नौजवाना दे विचों या बच्चें दे विचों बहुत सारे नू नहीं पता हुएगा पाहितारू सिंग जीदा की इतिहास है, और संखेप दे विचों ओ यसी जानना चाहांगे, क्यों ना दे मान दे विचों किन्नी जड़ी दस्तार नू यहां चरकडियां ते चड़े ए बहुत वड़ा साड़ा एक अमुक खजाना ते अतोलमा खजाना इसनो दा मुल को ही ने पर कमाल है के पाहितारू सिंग जी तू जिस वक्त ना फुर्मानो या भी ना दसी से ना दी खोपरी ला दे ओ ते कोस वेले जलादने काजी ने भी जलाद दे कुछल बोल असी पड़ दे हैं केंदा है हुन कतल कराल है मुड जाके रख लें तेरी खलासी होजेगी हो केंदे ने नहीं एक गुरू की दित्ती दाइत है एक एक रोम जिड़ है ना वो अपने आप बेश शुमार कीमत रख दे बेश शुमार कीमत रख दे एक छोटी जी कहा दे हैं समावी नेड़े है जिस वक्त साड़े देश उते अफगानिया ने हमला कीता केंदे एक जनानी एक औरत बैठी हुई ये बीबी बहुत सुने थे बुड़े लंबे उसने केसन थे उसने पुशना कीता केंदे तेरे इना केसन दी तेरे इना केसन थी की कीमत है किने सुने केसने उसने सुन्दरता नो देख के केसन करके बोलदा पे है ते ओ केंदी है उसने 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 बोली नो या उसने गलनो नो नहीं समझे या ते उसनो दुर दुर मुवे कह के फिटकार देता के ते चल दुर दुर मुवे जमे आम बो तो अफगानी बंदा वो अर्बी जानदा है ओजड़ा मुवे केंदेने के सुनू क्योंकि हजड़त मुवे मुवे मुबारक कश्मीर बिच रखे आए मुवे असी बाही नंदलाल जी दे बहुल भी पढ़ दें है के हर दो आलम कीमत यकतार मुवे यारमा यारमा गुर गोब इकिक मुवे दी कीमत दुर दूर है एकिक मूतिय है तो उपड़ा है छानु रह अपने मतलब यह सो इन चीज़ां दी विरासत बड़ी बड़ी सी की पर पही तारू सिंग जी ने इसनो सच कर दे था साधे नोजवाना वास ते जरूरी है के पही तारू सिंग नू य्याद ते शुबाएमान रखी ते किरपा करते उनाने फिर खोपर उतरवानी मनजूर कर लए पर एक भी केस रोम जड़ा खंड़त नहीं होना देता सो अज जा गई है सुचे तो ये सोनी दस्तार सजाईए सोने केस संबाल के रखी है ताके ए जड़ा विर्साजिस दे लए गुरु बस ते गुरु दे ग्यान नुका मांडेया जीन दा जतन करना है जी बिलकुल बिलकुल बाइश अगे असी दस्तार विशे ते जोड़ी तरम विचार है तो जारी रखांगे आज जो पाई साब ने सानुं दस्या इतिहास वारे दस्या और बहुत कीमती गल्रना धस्तार द स्वाल पे जै हर सिम्रन कोर ने पटे आले तो जी पाई साब संखेव जुटता चाहांगे हर सिम्रन कोर जी सवाल ते बहुत कीमती है लेकिन मैं बस इस दो छोटा जाएक जबाव देना चाहांगा कि कोई भी साब्ड़ा ऊपन पंतक होते दी गालनी जिस विशे दे उते साब्ड़ा कोई मौ升 दा हालात बन देने कोई बी ता रमदा करमदा समाजदा काम हुए इना दा बड़ी प्यार दे नल बैठके विशे विचार की ती जाबे उस विशे ते क्यों होया की कारण सी केड़ी गलती रह गई बैस जड़ी शिड़ी है ए सही नू गलत पासे ते गलत नू सही पासे क्योंके पी हिरदे साबना लगा सी फैसले ले लेने हैं पर सच जानना ए जड़ी है बैसा तहरम्दे रूप विच पंतक मुद्या थे उन्दियाने ए किते ना किते सान उस असल जड़ तक पोच्चन तो दूर ले जान दी है ते असल हंदा की जड़ा मुद्धा शिड़ा है वो बहुत जड़ा विस्थार ले लेन दा ते उस ता सानू लाब काट ते नुकसान बहुत ज़ादा हो जान दा है इस वास्ते एही बेंती करांगा भी जिन्नेक पंत पंत्क मुद्धे ने इना ते सिर जोड़े जान बैठे हा जावे चर्चा कीती जावे पहला बहस और चर्चा भी चंतर उन्दा बहस दा मतलब एक दूजे नू हराना ते अपने आपनो जिताना पर चर्चा जड़ी है ना ओचर्चा शबद है साड़ा जिरता आर्मक है पाइदा ते नुकसान की है ते लाब होएगा नहीं ते ऐसी जिनने दूर हो गया दिलों इतनी दूरी वद्ध दी जावेगी जी जी बहुत बहुत तान्वाद पाई सबस्वाब दे मना दे विच्छोर भी कोई विचार सुजा स्वाल होन आज दे विशे समन्दी कोई जाबियाट जी मीडिया.slgroup.com एसमेस पे जनली ट्री टाइप करो एकोंकार स्पेश दे के अपना स्वाल सुजा अपना नाम लिखो पेश देओ पंच सथ पंच सथ पांच उते चिठी पतर दे जरिये भी तुसी सानुसम पर कर सक दे हूँ पता है एकोंकार जी पंजाब र